Hello friends, welcome to Chawla Mantra YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में करेंगे एच पी जी के के मोस्ट इंपॉर्टेंट फिफ्टी क्वेश्चन। ठीक है फ्रेंड्स, तो जो चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे। फ्रेंड्स, जैसे आप साइड में देख रहे हैं, जिनको एच पी बी एड के प्रीवियस question paper चाहिए आठ सालों के विद answer key के साथ, साथ में बेस्ट स्टडी मटेरियल की pdf चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, तो वहाँ से जाके आप download कर सकते हैं। तो आपको download कैसे करना है question paper, तो डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे लिखा है, लिखा आएगा HP B.Ed entrance आठ year question paper with answer key के साथ बेस्ट study material pdf। तो कईयों को लिंक शो होगा यहाँ पे और कईयों को यहाँ पे यूट्यूब वाला लिंक शो होगा, तो जो भी होगा उसके ऊपर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे मैंने बताया है जो pdf है वो कैसे download करनी है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, तो जाके आप download कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, चंबा राज्य में किस वर्ष प्रथम प्राथमिक विद्यालय एवं डाकघर खोला गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अठारह ईस्वी में। सेकंड क्वेश्चन है, गलत पर निशान लगाएं। ए ऑप्शन है सैनिक स्कूल सुजानटीरा में है, ये भी सही है। सेकंड है पर्वतारोहण संस्थान मनाली में है, ये भी सही है। थर्ड सी है वैज्ञानिक व औद्योगिक अनुसंधान कौंसिल पालमपुर में है, ये भी सही है। डी है लिटन मेमोरियल पोमटा साहिब में है, तो ये गलत हो जाएगा, ऑप्शन डी गलत हो जाएगा। लिटन मेमोरियल आपका धर्मशाला में है, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर के प्रथम कुलपति कौन थे? तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा doctor H R Kalia. Next question है, डॉक्टर वाई एस परमार उद्यान एवं वानिकी विश्वविद्यालय नौणी के प्रथम उपकुलपति कौन थे? तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा M R Thakur. Next question है, हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला के प्रथम उपकुलपति कौन थे? तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा डॉक्टर रामकर्ण सिंह। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश जिले की साक्षरता सर्वाधिक है, इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा हमीरपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1985 में स्थापित डॉक्टर वाई एस परमार वानिकी एवं उद्यान विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा नौणी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1978 ईस्वी में स्थापित विश्वविद्यालय कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ पर की गई? तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा पालमपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में कहाँ पर कृषि विश्वविद्यालय खोला गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा चंबा घाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला की स्थापना कब की गई थी? तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा 1970 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थान पर महिलाओं के लिए पॉलिटेक्निक संस्थान है? तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा कंडाघाट। प्रादेशिक इंजीनियरिंग कॉलेज कहाँ पर है? तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा हमीरपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में कुल कितने सरकारी विश्वविद्यालय केंद्रीय विश्वविद्यालय को छोड़कर? तो कितने हैं? ऑप्शन बी सही हो जाएगा तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश साक्षरता 2011 में कितनी थी? तो ऑप्शन सी सही होगा 83.78%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की साक्षरता उन्नीस में कितनी थी? तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा 7.98 परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के प्रथम शिक्षा निदेशक कौन थे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा के एल सेठी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और फ्रेंड जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और वीडियो को भी लाइक कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाहन स्थित महिमा पुस्तकालय की स्थापना किसने की थी? तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा अमर प्रकाश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिमला में रिपन अस्पताल की स्थापना कब की गई थी? तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अठारह सौ पचासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा में भूरी सिंह म्यूजियम की स्थापना कब की गई थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 1908 में। और फ्रेंड्स चंबा जो भूरी सिंह म्यूजियम है ये भी याद रखना, कई बार पूछा जाता है कि भूरी सिंह जो म्यूजियम है ये किस जिले में है हिमाचल प्रदेश में, तो ये हो जाएगा डिस्ट्रिक्ट चंबा में, याद रखना है, ठीक है, क्वेश्चन में ही क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिमला स्टेट म्यूजियम की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा रॉबर्ट टाइटलर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉन लॉरेंस ने किस वर्ष विश्व कॉटन स्कूल की स्थापना की? तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा अठारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1948 में शिमला में प्रथम केंद्रीय विद्यालय किसने खोला? तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा एडवर्ड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty three S C I R T कहाँ पर स्थापित है? तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा सोलन में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा धर्मशाला डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indira Gandhi medical college IGMC कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा शिमला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian Institute of Advance Studies कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा डिस्ट्रिक्ट शिमला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर नगर परिषद नहीं है? तो इसका सही आंसर शिमला हो जाएगा, और नाहन में भी है, मंडी में भी है और सोलन में भी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शिमला यूएस क्लब की स्थापना कब की गई? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा 1884 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा उन्नीस सौ सतासी से दिए जाने वाले परशुराम पुरस्कार किससे संबंधित है? तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा खेलकूद से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल की सबसे कम उम्र की महिला कौन जिसने उन्नीस सौ तिरानवे में एवरेस्ट की चोटी पर विजय प्राप्त की? तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा डिक्की डोलमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ इकसठ में स्थापित पर्वतारोहण संस्थान के प्रथम निदेशक कौन थे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा हरनाम सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी खेल परिसर कहाँ है? तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा शिमला। अगर फ्रेंड्स आपको किसी भी क्वेश्चन में थोड़ा सा भी डाउट हो तो एक बार आप जरूर नेट पे सर्च कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट है, गोल्फ कोर्स कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा नालदेहरा में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की क्रिकेट टीम ने रणजी ट्रॉफी में कब से भाग लेना शुरू किया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा 1985 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शमशेर जंग किस खेल से संबंधित थे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा निशानेबाजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित क्रिकेट पिच ग्राउंड कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा चाइल, कहाँ पे है? डिस्ट्रिक्ट सोलन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में संजीवनी हिमालय चिन्मया तपोवन कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा धर्मशाला, कहाँ पे है? डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालीबाड़ी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा शिमला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिमला के प्रोस्पेक्ट हिल पर किसका मंदिर है? तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा कामना देवी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीरभद्र सिंह किस रियासत से संबंधित थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बुशहर से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लिटन मेमोरियल कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नाहन। नेक्स्ट है, मिनी स्विट्जरलैंड किसे कहते हैं? तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा खजियार डिस्ट्रिक्ट चंबा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्जुन गुफा कहाँ पर है? तो ये है ऑप्शन सी मनाली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटी काशी किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा मंडी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहाड़ी गांधी किसको कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बाबा कांशीराम को। और फ्रेंड्स क्वेश्चन कई बार ऐसे भी आता है कि बाबा कांशीराम का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा के डाडा सिबा में। और कई बार क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि बाबा कांशीराम को पहाड़ी बुलबुल किसने कहा था? तो इसका आंसर हो जाएगा सरोजिनी नायडू। तीन क्वेश्चन बता दिए तो इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट है, वह कौन सा हिमाचली है जो सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश बना? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A major Chand Mahajan. Friends इस वीडियो में हमने कर दिया एच पी जी के के फिफ्टी क्वेश्चन, और जैसे वीडियो के स्टार्टिंग मैंने बताया जिनको pdf चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, तो वहां से क्लिक करके आप इजीली pdf download कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो करते हैं यहीं पे ख़त्म, जल्दी मिलेंगे नई और नेक्स्ट वीडियो के साथ। इसी वीडियो के साथ जय हिंद, जय भारत।